Hey guys, if you like the video, do like, do comment and share and don't forget to subscribe my YouTube channel और नीचे दिए बेल आइकन को भी प्रेस कर देना कि हमारी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। So let's get started.
तो शुरुआत करते हैं drama poison love episode one की। शुरुआत में हमें एक बड़ी सी बिल्डिंग दिखाई जाती है, जिसमें वॉइस ऑडिशन चल रही होती है। तब एंट्री होती है हमारे हीरोइन की। वो भी इस ऑडिशन में पार्टिसिपेट की होती है। हमारी हीरोइन अपने फ्रेंड से पूछती है, ये कैसी मूवी चल रही है? फ्रेंड बोलती है, ये एक थ्रिलर मूवी नहीं है। fang यान बहुत ही ज़्यादा खुश होती है, क्योंकि उसे थ्रिलर मूवी से डर लगता है। और क्यों डर लगता है, ये आपको आगे पता चलेगा। fang यान अपने ऑडिशन में पहुंचती है और वो जाके वहाँ पे अपनी कहानी सुनाने लगती है। वो कहती है, बहुत पुरानी बात है, एक बहुत सुंदर राजकुमारी जन्म लेती है, पर जंगल की चुड़ैल उसे श्राप दे देती है और वो प्रिंसेस जब 18 साल की होगी, वो एक सुई से चुभकर मर जाएगी। प्रिंसेस गहरी नींद में सो जाएगी। सिर्फ उसे उसका असली प्यार किस करेगा तो उसका क्रश टूट जाएगा। फिर वो प्रिंसेस बोलती है, मुझे विच से कुछ कंप्लेन करनी है। स्नो वाइट क्यों उठ जाती है? उसने जहर खा ही लिया है तो मेरे लिए सौ साल क्यों? मैं सौ साल बाद उठूंगी तो मेरा मेकअप ख़राब हो जाएगा। इन सौ सालों में मेरे और प्रिंस के एज में कितना गैप आ जाएगा, मैं तो गिन भी नहीं सकती। प्यारे प्रिंस, तुम प्लीज़ जल्दी आना। उम्मीद करती हूँ तुम बहुत ही हैंडसम होंगे। कि मेरा टाइम वेस्ट मत करो सौ सालों के लिए। मुझे जाना होगा फिर से सोने के लिए। स्लीपिंग ब्यूटी ये बेकार फेरी टेल है हमेशा से। और फिर fang यांग कहती है, प्रिंसेस अभी तक सोई हुई है और पूरा किंगडम उसके साथ सोया हुआ है। fang यांग कहती है, सिर्फ सच्चा प्यार का किस ही उसे उठा सकता है। और ये परफॉर्मेंस यहीं पे ख़त्म हो जाती है और सारे जजेस उससे इम्प्रेस भी हो जाते हैं और उसे फिर से ऑडिशन देने को कहते हैं। और एंट्री होती है हमारे हीरो shi meng की, जो fang यांग की ऑडिशन सुन रहे होते हैं। ऑडिशन रूम में fang यांग की स्कूल सीनियर आती है, जो वहाँ पे एक डरावना क्लिप चला देती है, जिससे fang यांग को उसका पास्ट याद आने लगता है और वो बहुत ज़्यादा डर जाती है और वो वहाँ बेहोश हो जाती है और उसके फ्रेंड्स उसे उठा उठाकर ले जाते हैं। फिर वो अपने आप को इंट्रोड्यूस कराने लगती है। वो कहती है, मेरा नाम fang यांग है, मुझे एक स्ट्रेंज बीमारी है। जब मैं शॉक्ड हो जाती हूँ तो मैं ऐसे कंडीशन में आ जाती हूँ जो स्लीप वॉकिंग जैसी होती है और मैं दस घंटे बाद ही उठती हूँ। फिर वो वापस खुद से ही बात करने लगती है। एक प्रिंसेस जो कर्स्ड है, फेरी टेल में वो हमेशा अपने डेस्टिनी प्रिंस की वजह से ही बची होती है। क्या मेरी भी किस्मत में कोई है? मैं सोचती हूँ कहीं मैं ही कर्स्ड तो नहीं।
अब यहाँ दिखाया जाता है fang Yan and shi meng मिलते हैं, फिर उनके फ्रेंड आ जाते हैं और उसे ले जाते हैं। वो एक साइकेट्रिस्ट से मिलती है जो उसे बोलता है तुम्हारी बीमारी को तुम्हारा सच्चा प्यार ही ठीक कर सकता है। fang यांग अपने दोस्तों के साथ होती है तो याओ याओ कहती है तुम्हें सच्चा प्यार कैसे मिलेगा अगर तुम घर में ही रहोगी तो। मैं सारा काम छोड़ के आई हूँ तुम्हारे प्यार को ढूंढने के लिए। वेलिन फैन यान को पियानो कॉन्सर्ट में लेकर जाता है। फिर वो लोग वहाँ पहुँचते हैं तो हमें उस टाइम ये पता चलता है सुपरस्टार शी हमारे हीरो के ही भाई हैं और shi meng उसके गाने की बहुत ज़्यादा बुराई करता है। फिर shi meng स्टेज में जाता है और अचानक से एक लड़की उसमें पानी फेंक देती है। फिर shi meng उसे कंसोल करता है और हमें आगे पता चलता है वो प्लान उसके और उसके सेक्रेटरी का था। shi meng का सेक्रेटरी सी मैंग को शी ई के जैसा सेम ड्रेस देता है। और उधर दिखाया जाता है कि fang यांग कहीं खड़ी है और शी ई उसके सामने से गुजर रहे होते हैं। उसके फैंस उसके पीछे भागने लगते हैं और ये fang यांग देखकर शॉक्ड रह जाती है। सामने से सी मैंग आ रहा होता है तो fang यांग उसके ऊपर गिरने वाली होती है तो shi meng उसे पकड़ लेता है और वो उसके चेस्ट में ही सो जाती है। तो फिर सीन कटता है और वे लीन डॉक्टर को कॉल पे बता रहा होता है कि वो पाँच मिनट में ही उठ गई। फिर याओ याओ देखती है अपने फ़ोन में सुपरस्टार शी ई की पिक, जिसने वही वाइट ड्रेस पहनी हुई होती है। फिर याओ याओ कहती है fang यान शायद यी के चेस्ट पर ही सोई हुई थी, क्योंकि मैंने वही ड्रेस पहने उस इंसान को देखा था। क्यों ना तुम मैसेज करो वीवो पे, वो रिस्पॉन्स ज़रूर देंगे। उनसे पूछो कि आपको वॉइस एक्ट्रेस चाहिए। fang यान मना करती है, लेकिन उसके दोस्त उसे मना लेते हैं। और याओ याओ नोटबुक में लिख कर जाती है कि वो कैसे सोए यी के साथ, और याओ याओ और वे लिन वहाँ से चले जाते हैं। और fang यान यी को मैसेज करती है और ये शी यी सुनता है और उसको पसंद आता है और ये shi meng भी सुन रहा होता है।
और शी यी उससे रिप्लाई करता है।
फिर सीन कट होकर हमारे हीरो पे जाके पहुंचता है, पर पता नहीं fang यान वहाँ कहाँ से पहुंच जाती है छाता लेकर, और बहुत क्यूट सी स्माइल देती है। और यहाँ हमारा पहला एपिसोड ख़त्म होता है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना और कमेंट करके बताना कि आपको सबसे बेस्ट पार्ट कौन सा लगा।